नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Architectural Vision पर। आज का जो हमारा ट्यूटोरियल है, सिक्स ट्यूटोरियल, वो है नाइफ टूल के बारे में। इसमें हम लोग बात करेंगे knife tool and bisect knife tool के बारे में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं हमारे Blender की स्क्रीन पे एंड पॉपअप को हटा देते हैं। इसके बाद हम लोग हमारा शॉर्टकट मेन्यू को ऑन कर लेते हैं ताकि जो भी कमांड्स मैं दूँ वो आप सब लोग देख सकें, ठीक है। तो शॉर्टकट मैंने ऑन कर लिया है। अब हम लोग नमपैड से डॉट प्रेस करके हमारे ऑब्जेक्ट को मैक्सिमाइज़ कर लेंगे। टैब प्रेस करके एडिट मोड में आ जाते हैं। एडिट मोड में आने के बाद में हमने एक फेस को सेलेक्ट कर लिया है। एक फेस को सेलेक्ट करने के बाद में अब हम लोग हमारा जो नाइफ टूल है उस पर जाके क्लिक करेंगे एंड देखिए, एंड यहाँ मैंने देखिए ऊपर की तरफ में ऑक्यूलेटेड ज्योमेट्री लिखा हुआ है और ओनली सिलेक्टेड और एक्सरे, इनमें से मैंने किसको सेलेक्ट किया है, ओनली सेलेक्टेड वाले इसको सेलेक्ट किया है मैंने को, ठीक है, टैब को। तो इसमें से आप लोग क्या करोगे, देखिए ओनली सेलेक्टेड पे करेंगे तो जो, जो फेस हमने सेलेक्ट किया है उसी फेस पे हमारा जो है नाइफ कट से हम लोग कट कर पाएंगे। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों चारों तरफ से कि बाकी और किसी भी फेस पे हमारे कट जो है वो नहीं लगे हैं। ओनली जो फेस हमने सेलेक्ट किया था और जिसको नाइफ कट किया था हमने, वही वाला फेस ओनली जो सिलेक्टेड फेस है उसी पे हमारे कट लगे हैं, ठीक है। एंड नेक्स्ट देखिए हमने ये वाला फेस सेलेक्ट किया है, इसको वापस से इसको फ्रंट में लेके आते हैं, ठीक है। एंड अब देखिए जैसे मैं इसको करता हूँ, इसका जो एक फेस सेलेक्ट किया है मैंने, वापस से इसको नाइफ कट करूँगा। नाइफ कट करने के बाद में देखिए अब इसमें occluded geometry and only selected मैं दोनों को सेलेक्ट कर लेता हूँ, राइट। अब मैं इस सेलेक्टेड फेस के ऊपर नाइफ कट करता हूँ। देखिए यहाँ से लेता हूँ, ठीक है, ये मैंने इस एज तक लिया है या मैं आगे तक लूँगा, राइट। तो देखिए ये देखिए ये देखिए, तो ये मैंने एंटर कर दिया, ठीक है, ठीक है। अब मैं जैसे ओनली सेलेक्टेड को हटा देता हूँ तो इस प्रकार से देखिए क्या होता है, जो ऑक्यूलेटेड ज्योमेट्री है उसमें मतलब आपको किसी भी फेस को आप सेलेक्ट नहीं करोगे, बिना सेलेक्ट किए हुए भी आपका जो ऑब्जेक्ट है उस पर नाइफ कट कर देगा। तो मैंने सेलेक्ट करके ओनली सेलेक्टेड पे भी बताया है, उसके साथ ऑक्यूलेटेड ज्योमेट्री सेलेक्ट हुआ था, ठीक है। एंड ओनली ऑक्यूलेटेड ज्योमेट्री मैंने इसका भी बता दिया, देख लीजिए एक बार और देख लीजिए आप लोग, ठीक है। ये हमारा ऑक्लूटेड ज्योमेट्री है। एक बार हम लोग और नाइफ कट करके देख लेते हैं, राइट। तो वापस से मैं नाइफ कट कर रहा हूँ, राइट। देखिए किस प्रकार से, ये हमारा नाइट कट हो गया है, राइट। तो देखिए दोस्तों, अब हम लोग जैसे ऑक्लूडेड ज्योमेट्री को हटा देते हैं और एक्सरे वाला जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट कर लेते हैं, राइट। तो दूसरा फेस लेता हूँ मैं। दूसरा फेस लेने के बाद में, ठीक है, दोनों साइड से आपको बता दे रहा हूँ कि इसके दूसरे साइड पे भी कुछ भी नहीं है, देख लीजिए, ठीक है, एकदम क्लीन है। तो इस पर जैसे मैंने एक्सरे के ऑप्शन को सेलेक्ट किया है और इस पर कुछ भी जैसे मैं एंट्री करूँगा, राइट, ये यहाँ पे मैंने एक डायग्राम बनाया है या मैंने नाइफ़ कट किया है, ठीक है। ये जो भी शेप बना है यही शेप दूसरे डायरेक्शन पे ऑटोमेटिक बन गया अपोजिट साइड पे इसके, ठीक है। देख लीजिए, मैं वापस से आपको घुमा के दिखा देता हूँ इसको, ठीक है, रोटेट करूँ, ठीक है, ये देख लीजिए, इसको क्या बोलते हैं, एक्सरे, ठीक है, knife cut, x ray, knife cut, ठीक है। तो ये नाइफ़ कट के अंदर एक्सरे टूल है। तो इस प्रकार से हम ऑब्जेक्ट को थ्रू आउट द ऑब्जेक्ट हम लोग नाइफ़ कट टूल का यूज कर सकते हैं। अब हम लोग वापस से एक नया क्यूब ले ले रहे हैं, राइट, नए मैश में जाके नया क्यूब लिया मैंने, इसको जूम कर लेता हूँ एंड अब इसको टैप प्रेस करके मैं एडिट मोड में आ जाता हूँ। एडिट मोड में आने के बाद में हम लोग क्या करते हैं, इसके ऊपर में हम लोग करेंगे, जैसे मेरे को कोई सर्कल बनाना है दोस्तों, राइट, कोई एक शेप ले लेता हूँ मैं, जैसे कोई अभी वापस से एक बार देख लीजिए, आपका जो लास्ट वाला था हमारा एक्सरे वाला, जैसे मैंने ये वाला शेप बनाया है यहाँ पे, ठीक है, एंटर कर दिया है। तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में ये शेप ऑटोमेटिक इसके थ्रू आउट ऑब्जेक्ट वापस से बन गया है, देख लीजिए, ठीक है, ये दिख रहा है इसमें, ठीक है, ये देखिए ये हमारा नाइफ़ कट। अब हम लोग एक काम करते हैं, एक और हम लोग शेप बना देते हैं इसके ऊपर, ठीक है, नाइफ़ कट के थ्रू, ठीक है, एक्सरे वाला ही, ठीक है, एक्सरे मोड के अंदर ही हम लोग बना रहे हैं, एक और शेप बना रहे हैं, यही शेप इस ऑब्जेक्ट के थ्रू आउट अपोजिट डायरेक्शन में दूसरा फेस जो हमारा है उसके ऊपर भी बन के रेडी हो जाएगा और हमें वहीं पे ये वाला शेप भी मिल जाएगा, राइट। देखिए इस प्रकार से इस वाले फेस पे भी ये शेप बन गया है, राइट। तो ये शेप बनने के बाद में अब हम लोग क्या करते हैं, हमारा एक नया ऑब्जेक्ट लेते हैं, जैसे कि कोई सर्कल है, तो उस सर्कल को हमारा ये जो क्यूब है इसके ऊपर मेरे को क्या करना है, नाइफ़ कट करना है, ठीक है। तो इसका नाइफ़ कट बनाना है, ठीक है, इस क्यूब के ऊपर। तो क्यूब के ऊपर किस प्रकार से बनाएं, तो इसके लिए हम लोग इस सर्कल को ऐड करते हैं। तो दोस्तों फिर से हम लोग एक फ्रेश न्यू क्यूब ऐड कर लेते हैं, राइट। हमने एक क्यूब ऐड कर लिया है। इसके बाद हम लोग एक सर्कल को भी ऐड कर लेते हैं। मैं इसमें के सर्कल के ऑप्शन पे गए, सर्कल को ऐड कर लिया मैंने, जी प्रेस करके जेड प्रेस करके इसको मैं थोड़ा सा मूव कर देता हूँ, मूव कर दिया। इसके बाद मैं थोड़ा सा इसको रोटेट कर देता हूँ एक्स एक्स के रिस्पेक्ट में, ठीक है। 90 डिग्री करूँगा, पूरा स्ट्रेट हो जाएगा। ओके, अब इसको मैं इसको फेस के फ्रंट में लेके आ जाता हूँ, फेस के सामने, ठीक है। तो जी प्रेस करके वाई प्रेस करके एंड अब जी प्रेस करके जेड प्रेस कर देंगे, ठीक है। तो हमारा जो ऑब्जेक्ट है एंड इसको स्केल भी कर लेते हैं साथ के साथ। तो ठीक है दोस्तों, देखिए तो इस प्रकार से हम इसको लेके आ गए हैं। हमारा सर्कल है और हमारा ऑब्जेक्ट जो है क्यूब है, ठीक है। मैंने क्यूब को सिलेक्ट किया, इसको एडिट मोड में गया। इसके बाद में मैं यहाँ से ये साइड बार से सर्कल को भी सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। एक बार से और सुन लीजिए दोस्तों, पहले मैंने सर्कल को सिलेक्ट किया, फिर मैं टैब प्रेस किया एंड एडिट मोड में गया, उसके बाद मैंने सर्कल को भी सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद में हम लोग मैश के ऑप्शन पे जाएंगे एंड हमारा जो नाइफ प्रोजेक्ट है उस पर जाके क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे कर लेता हूँ, कट थ्रू कर लेता हूँ, तो मेरा जो है तो कट थ्रू हो जाएगा, राइट। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हमारा नाइफ़ कट हो जा रहा है, ठीक है। तो नाइफ़ कट के बाद हमारा नेक्स्ट जो टूल है उसमें हम लोग बात करेंगे हमारा ऑब्जेक्ट को किस प्रकार से बाइसेक्ट किया जाए, ठीक है। तो ये हमें बाई इसको नाइफ़ कट तो दे दिया है अभी, अब हमको इसको बाइसेक्ट करना है। तो इसके लिए हमारे ऑब्जेक्ट को हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लिया है, नाइफ कट बाइसेक्ट टूल को यूज किया है। अब इसमें हमारे पास तीन ऑप्शन है, fill, clear inner, clear outer, ठीक है। तो मैंने अभी क्लियर इनर किया है। तो देखिए इसमें जो हमारा ये शेडेड पोर्शन था, ये शेडेड पोर्शन के अंदर वाले हिस्से को इसने काट दिया है। अब मैं इसमें क्लियर आउटर सेलेक्ट कर लेता हूँ, राइट। क्लियर इनर को हटा दिया मैंने, क्लियर आउटर को मैंने सेलेक्ट किया। अब मैं इसको आउटर पोर्शन को क्लियर करना है, तो मतलब जो शेडेड एरिया के अंदर पोर्शन है वो हमारा सेफ रहेगा एंड जो शेडेड एरिया के बाहर वाला जो पोर्शन है वो हमारा ट्रिम हो जाएगा, मतलब कट हो जाएगा यहाँ से, राइट। तो यहाँ से रिमूव हो गया है। एक पोर्शन वापस से मैंने कंट्रोल जेड किया, वापस से हमारा पोर्शन यहाँ पे आ गया है, राइट। तो दोस्तों बाइसेक्ट नाइफ टूल के अंदर हमारे पास एक ऑप्शन बचा हुआ है अभी, फिल का ऑप्शन। फिल का option just like selected face, ठीक है, उसके जैसा ही, उस पर जैसे हमने कट किया था नाइफ कट, वैसे का वैसे ही है। एंड एक हमने देखा था बाइसेक्ट नाइफ टूल एंड एक देखा था हमने नाइफ टूल, ठीक है। तो दोनों ही देख लिया हमने, दोनों के एग्जाम्पल देख लिया हमने, ठीक है। आशा है आप सभी को हमारा ये वीडियो बहुत बहुत पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।